अभी अभी की बड़ी न्यूज, स्मृति ईरानी का बड़ा दावा, मैंने प्रियंका वाड्रा को नमाज पढ़ते देखा है। जी हाँ दोस्तों, कर्नाटक कांग्रेस के अध्यक्ष डीके शिवकुमार द्वारा हनुमान जी के मंदिर बनाने का दावा करने के बीच केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी ने सनसनीखेज बयान दे दिया है। उन्होंने कहा है कि मैंने अमेठी की सड़क पर कांग्रेस महासचिव श्रीमती प्रियंका वाड्रा को नमाज पढ़ते देखा है। ऐसे में शिव कुमार मंदिर बनाने का दावा कैसे कर सकते हैं? सो एक बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है। स्मृति ईरानी ने एक इंटरव्यू में कहा है कि पहली बात तो शिव कुमार को झूठा वादा करना ही नहीं चाहिए, क्योंकि वे मुख्यमंत्री बन ही नहीं रहे हैं। दूसरी यह कि मैंने 2019 के लोकसभा चुनाव के दौरान श्रीमती प्रियंका वाड्रा को अमेठी की सड़क पर नमाज पढ़ते देखा है। केंद्रीय मंत्री ने कहा, जो लोग इस्लाम में विश्वास करते हैं वे मूर्ति की पूजा नहीं करते, और जब उनकी सर्वे सर्वा यानी कि प्रियंका ही मूर्ति और मंदिर के विरोध में है तो वे मंदिर क्या बना पाएंगे। ऐसे में कांग्रेस अध्यक्ष को झूठा वादा नहीं करना चाहिए। और यहीं पर स्मृति ईरानी ने इन सभी को आड़े हाथों ले लिया है। स्मृति ईरानी के वीडियो को जब ट्वीट किया गया तो यूजर्स के काफ़ी तीखे कमेंट थे। प्रशांत कुमार ने कटाक्ष करते हुए लिखा कि बस काम यही एक बचा है, ताक झांक करना कि एक दल दूसरे दल क्या कर रहे हैं। बाकी सिलेंडर अब इतने सस्ते हो गए हैं जैसे शिमला मिर्च, रोज हमारे घरों में फेंक कर चली जाती है सरकार। रोजगार तो जम के बट रहे हैं, जबरन घर से उठाकर लोगों को जिला अधिकारी बनाया जा रहा है, इतने पद खाली हैं। वहीं अपर्णा अग्रवाल ने लिखा कि कुछ जंतर मंतर पर बैठी महिला रेसलर के बारे में भी कह दो। महावीर जैन ने लिखा कि 2013 में गैस सिलेंडर लेकर रोड पर आपको डांस करते देखा है। एक अन्य ट्विटर हैंडल से लिखा गया कि अगर लोग वोटों राजनीति के लिए किसी भी हद तक गिर सकते हैं। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं स्मृति ईरानी ने प्रियंका वाड्रा पर निशाना निशाना बोला है। तो एक ट्विटर हैंडल से स्मृति ईरानी और मोदी का फोटो ट्वीट करते हुए लिखा गया कि पृथ्वी पर हिंदू धर्म के सारे निर्णय अब स्मृति ईरानी लेंगी। दोस्तों क्या कहेंगे इस पर आप अपनी राय जरूर दें। धन्यवाद।